ये मिठास जो है वो हरियाना थक भी फैल लेगी कैमरमन दीपक कुमार के साथ सैलेंसिंग नुजितीन भोपाल और आप ज़रा ये देख लीजे मीटर देख लीजे पब्लिक का मीटर जो जनादेश उसने सुनाया है उसके रुझानों का ये मीटर है हरियाना 90 में से 90 में बीजेपी 48 पर कॉंग्रेस 36 पर इस वक नजर आ रही है लेकिन बहुत तेजी से तब्दील हो रही है ये आकड़े राजनीती के जो जानकार है वो भी निवत समझ पा रहे हैं कि उन्ट को हो क्या रहा है तो देखी बीजेपी 49 पर रुझार में आगे है और कॉंग्रेस इस वक्त 53 सीटों पर आगे चल रही है लेकिन ये बहुत ही चोकाने वाला है और हमने ये भी देखा है कि लगतार इन आकड़ों में तब्दीली बहुत तेजी से आरी हो सकता है कि अगले पली कुछ और बड करेंगी और आज की चुनाओ करेंगी थोड़ा सा मुझे अंतर दिख रहा है जो जीजेपी को वोट परसेंट मिला था तक्रीबन 14 अच पर्तिशत मिला था वह अब जीजेपी देखें शून पर तो और समी 31 पर्तिशत हमारे जाज़ भाईयों का वोट था तो वोट कहां सि जनता पार्टी में कॉंग्रेस पे यह सोचने वाला परसेंट है जो आज के अभी आकड़े आ रहे हैं रुजान आ रहे हैं तो हमें लगता है कहीं नहीं के 31 पर्तिशत जाड़ता और 14 अच्वें परसेंट था भारती जनता पार्टी में मैकसिमम सब्ट हुआ थोड़ा बह पॉलर होगा लेकिन भाई पॉलर नहीं होकि भी स्कोर निदो से खोल लिया है अगर यह खाता खोलता ए तो खाते में नुकसान किसमना होता है कि डौ सितें यह तकरीबर दस सीरों कर yht quakare बिगार देते हैं और समीकरल किसका बिगारते हैं कहीं नहीं एक जो वोट जो एंटी बीजेपी वोट है उसको बिगारते हैं लेकिन जिस तरह से भारती जन्ता पार्टी ने पिछले एक महीने में बारबा बोला था देखिए चुनाओ जो एक तारी का दोर है उसमें पैटर आता हर चुनाव हमेशा नरेटिव को कैसे सेट किया यह जानना बहुत जरूरी होता है कुछ लोगों ने नेरेटिव को बहुत अछा सट किया था था अज़ें मोहूल भी चला है तुम बर बहुत अदर ऐसा के पार सथ में पाड़ दूसरी बात यह कहीं नहीं के समीकरण को भारती जन्ता पार्टी ने बहुत संजीदिगी से हलके से अंडर ग्राउंड होकर के चीजों को बैठाया है और समीकरण का रिजल्ट आपको दिख रहा है दिखिए जब समीकरण क्या होता है कि एंटी जाट बार बार बोलते हैं कि जाटों की पार्टी है यह बोना आता है कि जाट बाहुल चेत्र है यह जाट लेंड का राता है तो इसको नहीं मानता हूं मैं जहां इसे यह आप एंटी जाट होते हैं जाट के साथ जुड़ते हैं तो दूसरा जो वोट बैंक है जो दलित हो तकरीमन बीद सम्रों चार्ट होते हैं तो अगर पूरा जाट जाट पार्टी के साथ वी जाए और दूसरा है वह बहुता हैं साथ कहीन यह बीद से नुकसान हुए कौंग्रेस को हुआ और कॉंग्रेस ने हमेशाद दो चीज्च पर खेल के लिए घरने का कि यि यह खो है इनको मैं जानता हूं टैतोक उस पर जबान जितनी इंटरी हो ती उतनी हो लेकिन रोजगार को कैसे बढ़ाया जाए इस छेत्र में यह नई स्कीम लाई गई थी उसको समझाना चारत लेकिन उसको अगे मैं बोलता स्रीगूफा छोड़ दिया गया एक नेरेटिव सेट करने की कोशिश की तो कि नेरेटिव सेट हर बार काट के हांडी नहीं चड़ती ह है उसको आपको राजनिति तोर पे दूर ग्यामी परनावन लेकर के राजनिति करनी चाहिए कहीं ने कहीं हमें लगता है कि कॉंग्रेस फेल हो जाती कॉंग्रेस चॉट टरम नेरेटिव सेट कर रही है वो नेरेटिव सेट करना इनके लिए नुकसान दायक हो सकता भारती बहुत खुबसूरती से चीजों को अपने अपने पक्ष में करते नजर आ रही है उसका परनायम आपको रिजर्ट में दिख रहा है जी जी नेरेटिव सेट करने वाली बात को लेकर आगे एक सवाल रहेगा और सिरोही साफ मुस्कान के साथ बिलकुल आपका रियक्शन प् क्या नेरेशन चलाते हैं मुझे समझ में ही आता है क्या किल्कुलेशन है पार्ती जंता पार्टी में अगर कोई जाट है तो वह रास्टबाद ही हो गया उसके साथ तमाम 36 को जुड़ गई है और जो कांग्रेस का जाट है उसके साथ सारे लोग एंटी एंटी हो गये वाह यह यह चीज़ें जो है सिरोई सब शुरुआत से जिस तरह से नेरेटिव सैक्ट करने में आप आगे रहें केंपनिंग में आप आगे रहें बहुत सारी उम्मीदें आपकी रहीं अचानक से वज़ा क्या रही कि बहले अगर उसे आप कांटे की टक्कर मनें सुन लीजे ना रही है बहले पीछे हो रही है क्या वज़ा लगती है मैं इसको आपको बहुत अच्छी बहुत अच्छी बहुत चुनाओ था वहां के मुद्धों पर देखिए किसानों का मुद्धा रहा अगनी बीर का अगनी बीर में तो हीरवाHear में मुद्धा यहां पर तपका है ने मुझ ऐसा लगता है वो तो दोड़ भाग के शरीर के वह तो रोची रोटी चला लएमिया एउधर भी आता है कि यहां पर चुना हुआ है क्या बादा अभर प्लप शिव पुर्ट जन्ता ने जब मन बना लिया देखिये दोजार चुदा में भी जब यह चुना हुआ था जब जन्ता ने मन बनाया था एथा इसाई मन अभी हर्याणा बारा एक बजे तक देखिएगा बहुत बड़े इस तरसे कांग्रेस को समत्थन दिया है किसानों नोजवानों चलिए अच्छी बात है और होनी भी चाहिए और होनी भी चाहिए जिस तरह के पहिना हमारे सवाल मेरे यह था कि वजय क्या रही कि जो एक तरफा माहौल लग रहा था अब वो कांटे की टकर में तबदील होता नज़र आ रहा है एक शॉर्ट रियक्शन ड़क्टर शर्मा आपका जी प्लीज अब हम जो ट्रेंट देख रहे हैं या ECI का ओफिसल डेटा देखते हैं तो उसमें लगभग जो डिफरेंस देख रहा है दोनों ट्रेंट का वो च्छाली सो सैतीस है प्जेपी च्छाली सो कॉंगर्स सैतीस देखिए आपको भी बड़ा एक्जामपल द ज्यादा तर जो एक्सपर्ट थे या जो राजनीती को समझने वाले लोग थे वो मानते थे कि यहां कॉंग्रेस बहुत मजबुती से आनिक इस्तेती में हैं लेकिन जैसे जैसे यह चीज़ी स्प्रैड हुई आपने देखा होगा कि जो और नई जिस्टनल सैटप है बीजे नवे भारतिमता पार्टी ने दिखाया लेकिन वहां जो ओल्ड केडर है उसको साटिस्पाइट करना जैसी अनिल बिज्जा से लीडर मद्द्रदेश में अभी कही न कहीं ऐसे कहीं लीडर से वह गाना गा रहे थे तुरे दर पहले टीवी पर हाला कि तो लंबे सुना मैंन तो मेरा कहने का ताथ पर यह जो रिजल्ट में या जो एक्सपेक्टेशन थे या प्रिडिक्शन थे उन प्रिडिक्शन में जो चेंज मेजर देख रहा है वो कहीं न कहीं उसका जो मैं क्रेड़िट देता हूं वो वहां की सरकार की प्रो इंकिम्बेंसी को नहीं बलकि भा तरतिन्ता पार्टी उतनी ज्यादा भारतिन्ता पार्टी देश के अंदर बुर राजनितिक दल है जो अच्छी खबरों पर बुरी खबरों पर तो काम करती है तो आपने सही गुआ दो चीज़े बिलकुल पैरेलल चल जाती है एक तो बीजेपी जिस तरह से आकरामक हो जाती है और कॉंग्रेस जिस तरह जीत के मुझसे हार को छीन कर ले आती है वह अमने चतीज़ गड़ में देखा ही है ड़क्टर व्यास प्रेम व्यास भी हमाई साथ जोड़े हुए प्रे टीएं ये काेंग्रिस पार्टी की हिए शितर त觉्रत को उलए चो कि वारð से जो वांके नाना मामा गुत लेता है अब अब दूसरी बात है जाटों के विशेय में पात हुआ उसमें धढंगर जी पर मिमिक्री की जाती है तो यही जाट ज्तने हमारे वारत के वो चुक रहते हैं तकि रहुल गांदी के अगर कुछ कहा जाता है या विशेश परिस्थितियों में कुछ टिपड़ी कहा जाता है तेक बुलियों कंटिनू प्लीज देखिए और तीसरी बात है कि जो यह जम्मू कश्मीर को लेके प्रसंद हो रहा है वहाँ पर से हमने विकास करा है बीपेल काज की बात हो खर्ची और पर्ची को नकारते हैं हमने आनलाइन सुविदाएं वहाँ पर दी है दूसरा वह राजस्थ वह बढ़ाएं पर केपिटा इंकम बढ़ाएं हम इन चीजों को लेकर आशानवीत थे और पुर्व से कह रहे थे कि प्र सब्सक्राइब जाएंगे जी जैसे कॉंगरेस एंसी के साथ चल रही है आप वहां बहुत सारे निर्दलियों के साथ चल रहे है अच्छा परफॉर्मेंस पिछले अगर ट्रेक रेकॉर्ड को देखा जाए उस साथ से और जिन एक राना सर का भी ले लिया जाए बिल्कुल तो किसी सीनर लीडर ने भी उसे पार नहीं पाया और यह बिल्कुल पुखता था कि विनेश जीत कराने वाली हैं अलांकि अभी कुछ कहना मुश्किल है लेकिन अभी वह रुजहानों में पीछे चल रही है इस तार्डम काम करना था क्या उस भीड के पीछे लेकि रेनो मै वोट में कर देना ही तो बड़ी अच्छा हो जाता है आपने देखी पहले जमाने मायवती की जिए रही हुआ करती थी बीस भी सलाक ददस लाक लोग आते थे यह दस लोग लाक लोग उनको एक ही तरपा वोट दे देते थे बीजेपी जी जाती थी जाती नहीं धीड का अक था ही नहीं कॉंग्रेस मुद्य को लपका इसलिए लपका कि उनको लगा कि हर्याना में जाट बहुल है और आपने इसमें बोला कि धमक है तो है इसमें मुझे बड़ा गर्व होता कि धमक होनी चाहिए 22% धमक के साथ रहना चाहिए वो धमक को कैलकुलेट करने के लिए उन्हों ने उठाए थे विनेज जी ने हमारी बैन ने उमुद्धे क्यों दो चार साल पुराने थे उपंद्रा भीस साल पुराने थे भाई उस मुद्धे को इठाने का तात्पर क्या होता है जब हम बात करते अगनी वीर की होजना पे लेकि सब बार बार दुवारा फिर कि सबसे अधा जो सानीक होते हैं हिमानचल से हर्याला से उत्राकंड से आते हैं और सानीकों में सही होने वाले भी इसी समुदायके और राजपूत और जाग समुदायके लोग जादा होते हैं लेकिन इसका मतलम नहीं की योजना गलत ती उसको प्रजेक्शन कैसे किया गया वो देखना चाहिए और तीसरा देखिक आप इनको देखने किसान जवान और भाइब आप परशान ऐह जए हैं गजान पर्छान जवान में कि इसनों की बात करते łज स्थीлан से लागू की गय थी नाइंडी सिस्टिफाइफ सो दोलार चवदे पर लेते क्या ना रहते क्या ना रहाँ चौन जा का निए तो सरकार क्यों मां रही है कि चलो तुदा करते हैं चुदार किसे में Carm tricky जितनी सर्कार को जरून है सेना में उतने लोगों को लिया जाता है जो चार साल के लिए लोगों को लिया जा रहा था उसमें एक तुर्टी में मानता हूं और सरकारों को बिचार करना चाहिए मैं बोल ला हूं जो शहीद हो जाता हूं चार साल के अंदर उसको शहीद का दरजा और उसी तोर पर इसे स चैनिक का सम्मान होता है उस तरह से होना चाहिए वह अगर दूर कर लेते हैं तो अगनीवीर की भी ओजना के नहिंदनी बिकुल सारे सारे चीज एक स्ट्राइणिक के बराबर होनी चाहिए शहीद हुआ बच्चा चाहिए उन 4 साल में कांकर रहें चालिस साल में कारव सहाधत तो सहाधत होती है उसका में सलाम करना चाहिए उपने देश के लिए जान देता है और यह योजना क्यों लाए गई थी ति कि ऐसा है कि सिंगापुर में मैंने पढ़ाइभी नागरी को दो साल सेना में देना पड़ता है चुटी लेके इसे जाएल पर डिसकस करके उसको तुर्टियों को दूर किया जा सकता था और किया जाना चाहिए लेकिन अब तो वो विरोत तो उसका हो ही रहा है अब वो जो सुधार किया जाएगा वो तो भविश्य की बात है सर अभी तो वर्तमान में जो वो यही है कि नाराजगी है अगनी वीर पर पाथ प्राथ मिद्टा में रखेंगे तो इस तरीकी के वेइं दौप पर पूर में अगर्जारी नोग्रेशान चाहिए उसको बढ़ाना चाहिए नंबर 2, कि उनको शहीट का दरजा देना जितनी फैनिशन चीजे होती है जो एक सेनिकी होती उसको भी उतना ही मिलना चाहिए लेकिन यह योजना बुरी नहीं है उसको जिस तरह से प्रस्टुत किया गया है तो राहूल गांदी जी पार्लेमिन में इस मुद्धिय को क्यों नहीं उठा अगल को किसान आदमी है एक मैं हमारे में क्या एक बैस आई उसका भूल सींग नियी है फिर किसी नहीं बोला कि उसकी पूंच में तखलीफ है अरे बैस तो है पूंच लिए फिर एक बैस ने बैस ने पर तो दूद कर रही है इस ही मतला पार्फ पश्चीज उसमें कमियां यही रामाजी करना है कि अगनी भी दिय्द है वह भी कमी है रहसे की बाद्ट कर रहे हैं बैसे दूद में बदारि देती है कि आप बैसा दूद में पूर्द है अई हम भी कहां से आए और भैसा नहीं देता भैसिया देती है और भैस हमारी दूतर ही बिना सिंग वाली सुन लीजिये आप मैं जो यह कह रहा हूं वो सुन लीजिये आप सिंगापूर में पढ़े हैं ने रहे के आया हूं यहां भी NCC ची तीन साल की ट्रेइनिंग होती है Certificate A, Certificate B और Certificate C यहां भी लोगो को काम भी आर्मिंग की ट्रेइनिंग का दिया जाए है